HAPUR में बीजेपी सांसद Rajendra Agrawal ने केंद्र सरकार द्वारा पेश किए गए अमृत बजट को लेकर आज प्रेसवार्ता कर बजट को सभी वर्गों के लिए लाभकारी बताया। उन्होंने कहा कि बजट में सभी का ध्यान रखा गया है। बीजेपी सांसद ने कहा कि देश की आजादी के पचहत्तर वर्ष पूरे हो चुके हैं, अगले पच्चीस वर्ष बाद सौ साल होने तक ये अमृत काल का पहला ऐसा महत्वपूर्ण बजट है जिसमें सभी वर्गों की जरूरतों को ध्यान में रखा गया है। देश के भविष्य को ध्यान में रखकर ये बजट बनाया गया है। हम दुनिया के उत्तम देश बने, हम दुनिया के सर्वशक्तिशाली देश बने, ये हमारा लक्ष्य है। सरकार की सभी योजनाएं इसी ढंग से चलाई जा रही हैं ताकि आम जन को लाभ मिल सके।
पचहत्तर वर्ष देश की आजादी को पूरे हो चुके, उसके बाद ये अगले जो पच्चीस वर्ष हैं, सौ साल होने तक, इसको अमृतकाल उन्होंने कहा है। अमृतकाल का ये पहला बजट है और निश्चित रूप से अगले पच्चीस साल तक की दिशा देख करके ये बजट बनाया गया है। हम दुनिया के समृद्धतम देश बने, हम दुनिया के सर्वशक्तिशाली देश बने, ये हमारा लक्ष्य है। तो इसको सारी योजना इसी ढंग से इसमें की गई है। जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है, कैपिटल एक्सपेंडिचर है, जो सामान्यतः सिकुड़ता चला जाता है और उसके कारण से विकास के काम नहीं हो पाते हैं, इस बार इस सरकार ने उसके अंदर तैंतीस प्रतिशत की वृद्धि करते हुए दस लाख करोड़ उसको दिए हैं। रेल को ढाई लाख करोड़ दिए हैं, जो सड़क है उनको पौने तीन लाख करोड़ दिए हैं। शिक्षा के अंदर, महिलाओं के कल्याण के लिए, गांवों के किसानों के कल्याण के लिए सबके अंदर बजट के अंदर वृद्धि की है और रक्षा के अंदर वृद्धि की है। तो कुल मिलाकर के और ये जो देश के विकास की जो गति है इससे और बढ़ेगी, रोजगार के अवसर पैदा।